Hello and welcome back to StudyMedha Academy. हम क्लास नाइन का chapter is matter around us pure पढ़ रहे हैं और उसमें हमने अभी तक के colloidal solutions, true solutions, suspensions इनकी बात कर ली है। आज हम पढ़ने वाले हैं सैचुरेटेड सॉल्यूशंस के बारे में, इसकी डेफिनेशन और फिर अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन क्या होता है वो, और प्रिपरेशंस। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, तो इसीलिए इस वीडियो को एंड तक के देखना। एग्ज़ाम में डायरेक्ट क्वेश्चन ऐसा ही आएगा कि what are saturated solutions, how are they prepared, या what are unsaturated solutions. तो इसीलिए आपको सेम टू सेम जैसा यहाँ पे लिखा है वैसा का वैसा ही लिख के आना है। और मैं आपको अभी इसका पूरा कंसेप्ट भी समझाऊंगी, तो इसीलिए इस वीडियो को एंड तक के देखना। Saturated solutions. Saturated solution is a solution which cannot dissolve any more of a solute at a given temperature. मतलब सैचुरेटेड सॉल्यूशन नाम से ही हमें समझ आ रहा है कि वो सैचुरेट हो चुका है, मतलब उसका एक लिमिट रीच हो चुकी है उस और लिमिट के ऊपर वो और भी ज़्यादा सब्सटेंसेस को डिसॉल्व नहीं कर सकता है एट द गिवन टेम्परेचर। अब यहाँ पे एट द गिवन टेम्परेचर लिखना बहुत ज़रूरी है। बहुत सारे बच्चे ये दो वर्ड स्किप कर देते हैं एट गिवन टेम्परेचर, और इसके कारण उनके मार्क्स चले जाते हैं। अगर हम किसी भी सोल्यूशन का टेम्परेचर इंक्रीज़ करते हैं तो उसकी सॉल्युबिलिटी अपने आप ही इंक्रीज़ हो जाती है, तो इसीलिए उसमें और ज़्यादा सब्सटेंसेस डिज़ोल्व हो सकते हैं। ये एक प्रोबेबिलिटी है कि उसमें और ज़्यादा सब्सटेंसेस डिज़ोल्व हो जाए, इसीलिए हम ये लिखते हैं कि एट द गिवन टेम्परेचर, मतलब अगर आपने टेम्परेचर को कांस्टेंट रखा है तो उसमें और ज़्यादा सॉल्यूशंस जो है वो डिज़ोल्व नहीं हो सकते हैं या और ज़्यादा सब्सटेंसेस डिज़ोल्व नहीं हो सकते हैं। उन सॉल्यूशंस को हम बोलते हैं सैचुरेटेड सॉल्यूशन। फिर आती है बात सॉल्युबिलिटी की। What is solubility? Solubility होती क्या है? Solubility of a substance is the amount of solute present in a saturated solution of the substance. मतलब हम क्या बोलेंगे कि एक सैचुरेटेड सॉल्यूशन में, मतलब एक ऐसा सब्सटेंस जिसमें उसकी लिमिट रीच हो गई हो कि कितना अमाउंट ऑफ सॉल्यूट वो अपने अंदर घोल सकता है, उस सॉल्यूशन में, एक सैचुरेटेड सॉल्यूशन में जितना अमाउंट ऑफ सॉल्यूट प्रेजेंट होगा उसको हम बोलेंगे सॉल्युबिलिटी। मतलब इट इज़ अ मेजर कि कितना एक सॉल्यूशन कैपेबिलिटी रखता है कि कुछ चीज़ उसमें डिज़ोल्व हो जाए।
अब हम बात करते हैं अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन की। जैसा कि नाम से पता चल रहा है, ये बिल्कुल ही अपोजिट है सैचुरेटेड सॉल्यूशंस के। सैचुरेटेड, अनसैचुरेटेड, ये दोनों ही अपोजिट वर्ड्स है। वैसे ही सैचुरेटेड सॉल्यूशन वो सॉल्यूशन जिसमें और ज़्यादा सब्सटेंसेस डिसॉल्व नहीं हो सकते, तो अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन क्या होगा, जिसमें और ज़्यादा सब्सटेंसेस डिसॉल्व हो सकते हैं। सिमिलरली जैसे हमने यहाँ पे सैचुरेटेड सॉल्यूशन में लिखा था एट गिवन टेम्परेचर, वही सेम टर्मिनोलॉजीज हमें अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन में भी लिखनी है। हमें पूरी डेफिनेशन इस प्रकार लिखनी है कि unsaturated solution is a solution which can dissolve some more of the solute at given temperature. मतलब एक ऐसा सोल्यूशन जिसमें और ज़्यादा सोल्यूट हम ऐड कर सकते हैं, उसकी लिमिट अभी रीच नहीं हुई है, उस सोल्यूशन को हम बोलेंगे अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन। आई होप आपको यहाँ तक के समझ में आया होगा अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन क्या होते हैं, सैचुरेटेड सॉल्यूशन क्या होते हैं और सॉल्युबिलिटी क्या होती है। अब हम बात करते हैं preparation of a saturated solution. मतलब एक सैचुरेटेड सॉल्यूशन को हम कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक प्रोसेस दी हुई है, मैं इसे पढ़ के बताती हूँ। Take 50 ml of water in two beakers. Add salt in one beaker with continuous stirring till no more salt dissolves in it. Similarly, add sugar in another beaker with continuous stirring till no more sugar dissolves in it. We get saturated solutions of salt and sugar. If the mixture has heated, it dissolves some more solute. The solubility differs with the difference in temperature. इसका मतलब क्या हुआ कि हमें एक सैचुरेटेड सॉल्यूशन बनाना है, तो हमें क्या करना होगा, पानी में हम तब तक के शुगर घोलते रहे जब तक कि और शुगर उसमें नहीं घुल सकती, तो वो एक शुगर एंड वाटर का सैचुरेटेड सॉल्यूशन बन गया। सिमिलरली अगर हम नमक को पानी में घोलेंगे जब तक कि और ज़्यादा नमक नहीं घुल सकता, तो वो एक सैचुरेटेड सॉल्यूशन बन गया एक नमक और पानी का। अब अगर हम, हमें ये चेक करना है कि एट गिवन टेम्परेचर जो लिखा है वो कितना सही है, तो हम क्या करेंगे, उस मिक्सचर को थोड़ा सा हीट कर देंगे। हीट करने से जो टेम्परेचर है वो राइज हो जाएगा और राइज होने के बाद में हम ये देखेंगे कि अगर हम उसमें और थोड़ी शक्कर डाल दें या सॉल्ट एंड वाटर में हम थोड़ा सा और सॉल्ट ऐड कर दें तो वो सॉल्ट जो है वो और एब्जॉर्ब हो जाएगा और सॉल्यूबल हो जाएगा। इसका मतलब क्या हुआ, जैसे ही टेम्परेचर बढ़ा तो उसकी सॉल्युबिलिटी भी इंक्रीज़ हो गई और थोड़ा सा और सॉल्यूशन बन जाएगा।
इसीलिए हम बोलते हैं कि एट गिवन टेम्परेचर ये पॉइंट लिखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये थी आज की video on saturated and unsaturated solutions and how to prepare a saturated solution. Thank you so much.